कि अनुमों शिक्ता का डिप्रेशन के ओपर परिणाम कि इसके बारे में मैं ये वीडियो में जानकर देने माला हूं ताहिए आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपकेड़ेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वेसमु की तग्यों महराष्टे में अकु करके लोग हमारी सलहा लेकि एच्छे होते हैं आज में बात करने मौला आपसे वह एक लड़का है 25-26 साल का जो बहुत ही highly qualified है और बड़े company में नोगरी भी कर रहा है मगर पिछले चार मेहने से काफी depressed है sad है nervous है को कोई समझ में नहारा क्या करना दो रोना आता है काम करने मे कोई दिल्चस्पी नहीं इंटर्स नहीं है और वो इदर उदर भूम रहा दवाई ले रहा है उसको मेरे पास में लाया क्योंकि उन्होंने एक मेरा वीडियो देखा जिसमें homosexuality के बारे में ने बोला हुआ है और depression के बारे में बोला हुआ है तो इसलिए वो मेरे पास मे है कि यहां अपना इलाज हो सकता है यह लड़के में problem किया था कि इसको depression के साथ साथ homosexual inclination था और वह बचपन से था और उसको उसके बारे में बहुत ही guilty लग रहा था अभी 25 साल का 26 साल का हो गया घर से pressure है कि अभी अच्छी नोक्री है अभी तुम शादी कर लो और घर से pressure श homosexual उसने कभी contact नहीं किया कोई उसका sex कभी किसके साथ में हुआ नहीं मार उसको लड़के अच्छे लगते है और जब जानकारी लिया तो यह मालूम पड़ा कि उसके घर में उसके सग्य भाई ने चार साल पेले suicide किया उसके पिताज ने 20 साल पेले suicide किया उसकी बुआ जो है उसने suicide किया हुए मतलब घर में कम से कम चार suicide की हिस्ट्री और घर में चार depression मतलब suicide जो है most प्राविली तो कॉस बस डिप्रेशन का कॉस हो सकता है और उसके वज़े से suicide किया मतलब family का काफी सारा heavy loading है suicide का बहुत सारा depression की history है इसको पीछले 4-5 मेने से problem हो रहा है और उसके सा साथ-साथ मतलब वो समझ रहे वो लड़का खुद समझ रहा है कि मारको inclination homosexual का है शादी का pressure हो रहा है करके depression आ गया इधर वो भी combination है कि family loading बहुत है family loading होने के वज़े से depression उसको मतलब काफी सता रहा है और उसमें problem उसका हो रहा है तो यह दोनों बाते जब इकटा हो गई में बताया है major depression होता क्या है और उसको खास classical science symptoms थे major depression के जिसमें उसको loss of interest in work मतलब काम करने में कोई रुची नहीं है रोना आना उदा सिंता होना बहुत ज्यादा मतलब ऐसा कहीं हिलना डूलना नहीं काम करने की इच्छा ही नहीं होना नीन नहीं आना सबर जल्दी नीन section भी है उसके साथ साथ homosexual inclination भी है और उसको अभी ऐसा हो रहा है कि अभी मैंने job छोड़ देना चाहिए और मैंने अभी घर के घर पे आकर आराम करना चाहिए कुछ दिन तक ऐसा उसको लग रहा है इसलिए भी मतलब उसको लाए कि वह यह job छोड़ेंगा तक ऐसा होगा अच्छे company में काम कर रहा है वह बोला मैं उसे काम ही नहीं हो रहा है मेरे से काम ही नहीं कर सक रहा है तो ऐसे इसमें उसको लाए अभी एक लासिकल डिप्रेशन है उसके साथ साथ उसको अच्छी बात है कि उसने कभी sexual contact किया नहीं और उसको वह करना नहीं है उसके करने की इच्छा नहीं तो यह सब देखने के बाद में उसको हमने बोला कि अभी हम प्लैन करेंगे हमने उसको अच्छा प्लैनिंग तयार कि है कि एंटी डिप्रेशन की गूलियां कैसे सेको थेरपी कैसी होंगी सेको थेरपी होने के बाद में मतलब साथ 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 एंटी डिपरेशन दवाई होंगी और फिर संब्मून उपचार से इपनाडिम से वह उसमें विजुलाइशन का टेकनिक वापर के सेल्फ हिपनासिस करके उसको आराम हम कैसे दे सकते हैं या कैस मैंने किसी को भी बताया है नहीं Homosexuality के बारे में कि मैंने को Inclination हैं सिर्फ Inclination है किसी को बताया नहीं और अंदर यंदर और उगुटे जा रहा है जब उसने मेरे पासमें पूरा मन free कर दिया मोकला कर दिया तो उसमें उसको आधा ऐसा लगा कि भई मैं ठीक हो गया हूं मुझे 50% relief हो गया तो उसको लगा कि कोई किसी को बूलने वाले है नहीं अपने खुद के पास में रखेंगे जब उसको विश्वास हो गया तो उसमें मन अपना खाली किया उसको आध़ा तो वैसी अच्छा हो गया और कुछ दिनों में डिफिनेटली ये लोग अच्छे हो जाते हैं और अपना जीवन अच्छा जी सकते हैं तो ये वीडियो अच्छे लगा आपको ज़रूर शेयर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद